नमस्कार, मैं हूं Ekta Sodhi और Chandigarh Speaks देख रहे सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत करती हूं। आज Chandigarh Speaks में जिस बात पे हम बात करने वाले हैं वो है खादी। जैसे कि खादी का नाम सुनते ही सबसे पहला नाम जो जहन में आता है वो है महात्मा गांधी जी का। महात्मा गांधी जी से शुरू हुआ ये विचार आज भी सिर्फ एक सामग्री नहीं है, आज भी वो एक विचार ही है। ऐसा विचार जो हमारी मिट्टी, हमारी संस्कृति से जुड़ा हुआ है। खादी के बारे में हमें जानकारी देने और खादी से जुड़ी हुई चीज़ों को आप सबके सामने लाने के लिए आज स्टूडियो में हमारे साथ जो एक्सपर्ट मौजूद हैं, आइए उनसे मुलाकात करते हैं। तो स्टूडियो में आज हमारे साथ हैं K.K. Sharda जी, अध्यक्ष Khadi Seva Sangh, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सोशल एक्टिविस्ट हैं हमारे साथ Chandrama Mishra जी, Paramjit Singh हैं हमारे साथ, अध्यक्ष खादी कार्यकर्ता संघ।
नमस्कार।
आप सबका आज स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
Thank you.
तो एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन अगर हम देना चाहें K.K. Sharda जी, तो आ, खादी का क्या विचार क्या है, कहाँ से शुरू हुआ और इससे जुड़ी हुई क्या बात आप बताना चाहेंगे व्यूअर्स को?
सबसे पहले तो मैं दूरदर्शन Chandigarh को मुबारकबाद देता हूँ, क्योंकि उन्होंने जिस महान शख्सियत के बारे में ये प्रोग्राम रखा, जिसे हम राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और बापू के नाम से जानते हैं, ये खादी उन्हीं की देन है।
जी। जी।
सन 1909 में वो जिस जगह से उन्होंने खादी की शुरुआत की, वहाँ सूत से खादी का खादी काटते थे, लेकिन उन्हें उस समय उन्होंने अपनी एक बुक है हिंद स्वराज, उसमें भी ये लिखा है कि मुझे खादी के बारे में पता ही नहीं था पहले।
जी। जी।
फिर धीरे धीरे वो साबरमती आश्रम में आए तो वहाँ से उन्हें पता चलने लगा।
जी।
वहाँ भी सूत से कताई होती थी।
जी।
उन्होंने फिर हाथ से कहा भी हाथ से पुनिया बनाकर कताई शुरू करो।
जी।
उसके उपरांत फिर उन्हें अभी भी उन्हें नहीं पता चल रहा था कैसे करना है। चरखे के बारे में उन्हें पता ही नहीं था। जैसे पहले हम कहते थे, थे तकली एक होती थी, उससे लोग करते थे।
जी, जी, जी।
हम भी बच्चे जब थे, हम भी स्कूलों में काता करते थे उस समय।
जी।
तो एक गंगा बहन थी, उन्होंने उनको सलाह दी भी बापू मैं एक चरखा आपको बताती हूँ, उससे चरखे की कताई शुरू करेंगे।
हम्म हम्म। जी। जी।
फिर तब जाके ये चरखा उनकी समझ में आया तो उन्होंने चरखे से कताई शुरू की।
जी। हम्म।
और इसी तरह जब वो चरखे पे काटते रहे काटते रहे तो इस एक दफ़ा उन्होंने एक सभा रखी।
जी।
उस सभा में उन्होंने कुछ औरतों को बुलाया अभी ताकि उनको मैं बता सकूं कि आप कताई करें, इससे आपको फ़ायदा भी होगा और आप कम से कम जैसे बापू ने बाद में जो काटते थे उसी से कपड़ा बनाकर वो पहना करते थे।
हम्म। जी। हम्म। जी, जी।
जो वो धोती वगैरह पहनते थे सब उसी से आप खुद काटते थे और बनवाते थे।
खादी से बना। जी।
तो जब वो उन्होंने कहा भी औरतों को इकट्ठा करो, तो कस्तूरबा जी गए लोगों के घरों में लेडीज़ को बुलाने।
हम्म। जी। जी।
उसमें से एक घर में गए तो वहाँ पांच लेडीज़ थी।
जी।
तो जब उन्होंने बुलाया तो वो एक लेडी कहती एक एक जाएंगे हम, क्या क्या कारण है?
जी।
तो उन्हें बताया भी हमारे पास कपड़ा ही नहीं है, मतलब एक ही धोती थी, उसी धोती को बदल बदल के हम जाएंगे और बापू से मिलेंगे।
जी। जी। जी।
तो बापू को जो हम उनको धोती में देखते जी वहीं से देन शुरू हुई थी।
जी। जी, बहुत अच्छी हिस्ट्री का एक मोमेंट हमें आज सुनने को मिला है। मिश्रा जी, आपका क्या विचार है कि खादी आज़ादी के इतने सालों बाद भी अभी बहुत सारे ब्रांड्स जो हैं ओवरटेक किए हैं, जबकि खादी एक पुराना नाम है और बहुत वाकिफ़ हैं हिंदुस्तान में भी और बाहर भी लोग इससे, तो क्या कारण है कि अभी वो ब्रांड का एक रुतबा हासिल नहीं कर पा रहा?
खादी एक कपड़ा का बोध नहीं होता है।
जी।
खादी एक विचार है।
जी।
खादी देश का सम्मान है।
जी।
इस उद्देश्य से खादी बोर्ड बनाया गया, खादी ग्राम उद्योग बना, खादी के तरह तरह से कार्य भारत में शुरू किए गए।
हम्म। जी। जी।
लेकिन जिस सोच के साथ शुरू हुआ और जो सभी के दिल में थी कि खादी को हम लोग देश के कोने कोने में ले जाएंगे, इसके विकास के लिए काफ़ी काम करेंगे, विगत अंठावन सालों में इस तरह का कार्यकलाप नहीं हुआ जिससे हम बाहर के देशों में, अपने देशों में और कपड़े के साथ इसकी प्रतिस्पर्धा कर सकें।
हम्म। जी। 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 जी।
कुछ आर्थिक कठिनाई रही होगी, कुछ कार्यकलाप में कमी रही होगी, लेकिन विगत कुछ वर्षों में अभी देखने को मिल रहा है कि 10 साल से जो मार्केट में जो ब्रांडेड शोरूम है उनके साथ हम प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी। जी, जी।
हमारे कपड़ा अच्छे ब्रांड से बन रहे हैं और इसको लोग पसंद कर रहे हैं।
जी, जी।
यहाँ तक कि विदेश में भी हमारे कपड़े की होड़ लगी हुई है, लोग खरीद रहे हैं, बहुत प्यार से पहन रहे हैं।
जी, जी।
तो ये कपड़ा जो है इसका एक अलग अपना पहचान है।
जी मिश्रा जी, आपने बिल्कुल ठीक कहा। अ, ऐसा नहीं है कि खादी सिर्फ हिंदुस्तान में ही अ, एक ब्रांड है या लोग इसे जानते हैं या पहनते हैं, विदेशों में भी ये है। परमजीत जी, आपसे जानना चाहेंगे कि अ, अब इस वक्त खादी की क्या प्रेजेंट स्टेट है कि कैसे इसकी स्कीम्स काम कर रही हैं, कैसे लोगों तक खादी को पह- पहुंचाया जा रहा है?
मैं तो एक दो बात आपको बोलना चाहता हूँ। पहले तो ये कि खादी अपने आप में एक बहुत ब्रांड, बहुत बड़ा ब्रांड है।
जी। जी।
आज भी लोगों में ये विश्वास है, पर हम उनको बता नहीं पाए क्योंकि आज भी लोग इंतज़ार करते हैं कब दो अक्टूबर का दिन आएगा तो वो सेल लगेगी, हम जाके वहाँ पे कुर्ते पजामे और जैकेट्स, कंबल ये लेंगे।
जी। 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 जी, जी, जी। बिल्कुल। हाँ जी। जी।
आज तक उनको हम बता नहीं पाए प्रॉपरली कि khadi is not a khadi, khadi का साथ में एक ग्रामोद्योग है।
हम्म, हम्म। जी।
और आप हैरान हो जाओगे कि ग्रामोद्योग की इतनी आइटम्स हैं जो खादी के साथ बनती है।
जी।
Because purpose तो एक ही था गांधी जी का, वो पर्पस ये था कि रीजनल डेवलपमेंट हो, लोग घरों में बैठ के, गांव में बैठ के, वो शहर ना भागें, गांव में बैठ के वो काम करें।
हम्म, हम्म। जी। जी, जी।
तो गवर्नमेंट ने काफ़ी इनिशिएटिव लिए, पर आज थोड़ी सी कमी ये रह रही है कि हमारा यंगस्टर जो है वो बता नहीं पा रहा।
जी। हम्म, हम्म। हम्म।
उनको लगता है कि खादी अगर हम लेंगे तो ये थोड़ा कॉस्टली आइटम है।
जी, जी।
कॉस्टली नहीं है, बट उनको ये नहीं समझ आता कि ये मिल पे नहीं बनता, हाथ से काम किया जाता है, और जो हाथ से काम करते हैं कतिन और बुनकर, कॉस्ट ऑफ लिविंग भी बहुत बढ़ गया है, तो कैसे उसको बीट आउट कर पाएंगे अगर उस रेट पे ना मिले।
जी।
तो खादी अपने आप में एक बहुत बड़ा ब्रांड है जिसके ऊपर आज भी हिंदुस्तानी वर्ल्ड वाइड लोग जो हैं वो विश्वास करते हैं।
बिल्कुल। जी, जी। बिल्कुल सही बात कही आपने। तो अ, शारदा जी, क्या आप, अ, बत-, कहना चाहेंगे कि क्या इसकी ब्रांडिंग या यूथ में किस तरह से किस इसको और बढ़ाया जा सकता है कि इसकी अवेयरनेस आए कि what is khadi, ताकि और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ सकें इसके साथ?
नहीं, ऐसी बात नहीं है, जुड़ते भी हैं लोग, क्योंकि हमारे जो इस समय ब्रांड एम्बेसडर हैं वो खुद प्राइम मिनिस्टर साहब हैं।
जी। जी। खुद प्राइम मिनिस्टर। जी, जी, जी।
लेकिन इसमें थोड़ी कमी है क्योंकि जैसे एडवर्टाइजमेंट आती है टीवी वगैरह में, वो हमारे खादी की नहीं होती।
जी। जी, जी। न, हाँ जी, बिल्कुल।
तो मैंने कई बार ये इस बारे में कहा भी है, बोला भी है मीटिंगों में, क्योंकि जैसे मैं आपको और बताता हूँ, इशारा <laughs> करता हूँ कि बाबा रामदेव जी हमारे बहुत सम्मानीय हैं।
जी, जी। जी। जी।
ये बेसिकली खादी से ही शुरू हुए थे।
जी।
इन्होंने संस्था रजिस्टर्ड करवाई थी, हमारे डायरेक्टर होते थे वहाँ सरदार करनैल सिंह, नाम शायद लेना या नहीं, तो लेकिन उन्होंने इनकी संस्था रजिस्टर करवाई थी।
जी। जी, जी। ओके।
वो खादी से खुद जुड़ना चाहते थे, इतने प्रभावित थे, लेकिन किसी कारणवश वो नहीं हो सका।
जी, जी। हम्म, हम्म।
लेकिन वो आज कहाँ है, उसका कारण क्या है?
जी।
क्योंकि उनकी ऐड बड़ी आती है।
जी, बिल्कुल।
हमारी अगर ऐड आने लग जाए और प्राइम मिनिस्टर जैसी शख्सियत अगर उस ऐड में वो हो, हाँ, उनकी वो जैकेट्स होती हैं, लोग कहते हैं पहले जैसे हम बोलते थे नेहरू जैकेट, अब बोलते हैं मोदी जैकेट, फर्क पड़ने लग गया ना।
जी, जी। खुद उसके ब्रांड एम्बेसडर हैं। जी, जी, जी। बिल्कुल स-, बिल्कुल।
ऐसी बात नहीं है, जब ये इलेक्शन वगैरह होते हैं आप देखो यूथ लेता खादी, पहनता भी है, सब कुछ करता है, लेकिन पर्टिकुलर उन्हीं दिनों में जब इलेक्शन वगैरह होते हैं या कुछ, लेकिन हम चाहते हैं कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा पहने।
जी, पहनता भी है। जी, जी। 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 हाँ, हाँ। ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाया जाए। आपने भी प्राइम मिनिस्टर जी का नाम लिया, तो आइए देखते हैं कि, अ, प्राइम मिनिस्टर मोदी के क्या विचार हैं खादी पर।
देते हैं तो वो भी गांव गरीब सामान्य व्यक्ति के आर्थिक जीवन में बदलाव लाने की ताकत रखता है।
बदलाव लाने की ताकत है खादी में, अ, अ, मिश्रा जी कहा प्राइम मिनिस्टर ने अभी अभी, तो क्या-क्या बदलाव आप देखते हैं खादी के माध्यम से?
ऐसा है, खादी की तरह कपड़ा अभी भी कहीं भी मार्केट में देखने को नहीं मिलता है।
जी। जी। जी, जी।
जो आरामदायक यह कपड़ा है, जो लोगों को पसंद है, जो लोग इसको समझते हैं वो खादी ही पहनते हैं, वो दूसरा कपड़ा यूज नहीं करते।
जी। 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 जी।
और ये जो खादी पहनना एक धर्म है, कैसे कि ये हमारे उन तमाम लोगों द्वारा बनाई जाती है जिनकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं होती।
जी।
तो जब इस कपड़े को हम धारण करते हैं तो एक हमारा ये सोच होती है कि हम उनके लिए भी कुछ दान कर रहे हैं और इससे हमारी आत्मा को शांति मिलती है।
जी, जी। हम्म। जी।
जैसे हम मंदिर में जाते हैं, चाहे कहीं भी धर्म स्थान पर जाते हैं, कुछ दान करते हैं, उसलिए अगर अपने जीवन में यह शपथ लें कि अधिक से अधिक मैं प्रयास करूंगा कि अपने जीवन में खादी ही पहनूंगा, तो उनके लिए एक धर्म है, उन आर्थिक कमजोर लोगों के लिए जो, जो इस काम में लगे हुए हैं।
जी, जी। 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 जी, जी।
दूसरा, हमारे भारत माता की सम्मान है।
जी।
इस सोच के साथ इस कपड़े का कार भार, भारत में शुरू किया गया था, लेकिन वो अभी तक पूरा नहीं हुआ।
बिल्कुल।
जो हमारे आर्थिक स्थिति से सुदृढ़ लोग हैं वही इस कपड़े को धारण करते हैं।
जी। जी।
इसलिए कि ये थोड़ा सा कॉस्टली है। कॉस्टली होने का कारण है कि ये इसकी कताई बुनाई हाथ से होती है और जो विश्वास इस कपड़े में है वह मैं देखता हूं कि अन्यत्र किसी कपड़े में देखने को नहीं मिलता।
जी, जी। जी। जी, जी।
इसकी कलर जो है, इसका रंग जो है हमेशा अच्छा रहता है और कपड़ों के देखते हुए।
जी। जी। जी, जी।
इसलिए हमेशा जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, जो प्रबुद्ध लोग हैं, वो अधिक से अधिक कहीं गिफ्ट देना है तो खादी भंडार में जाते हैं और अपने प्रिय के लिए वो गिफ्ट खादी भंडार से ले जाते हैं, चाहे लेडीज का लेना हो या जेंट्स का लेना हो।
जी। जी, जी। जी। खादी का, बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल।
तो उससे उनको आत्मा को शांति मिलती है कि एक तो यह कपड़ा सही मिलेगा, दूसरा हम भारत माता की सम्मान भी कर रहे हैं, तीसरा उन कमजोर लोगों की आर्थिक सहायता कर रहे हैं जो कि रोजी रोटी के लिए भटक रहे हैं।
जी, जी। जी, बिल्कुल। जी, जी, जी। आप ही की बात से है कि यही कारण है कि ये जी ट्वेंटी की मीटिंग्स में और इस पूरे, अ, सेरेमनी में खादी को पूरी तरह से प्रमोट किया गया है। तो अब ये एक हमारा कदम, अ, जो है इसको एक इंटरनेशनल रिकॉग्निशन दिलाने की तरफ है, अगर हम ये भी कहें तो गलत नहीं होगा। जैसे कि आपने कहा कि, अ, एम्प्लॉयमेंट एक तरह से है और हम जब खरीदते हैं तो सेटिस्फेक्शन होती है कि ये वहाँ पहुँचा है जहाँ से ये मेहनत आई है। परमजीत जी, आपसे जानना चाहेंगे कि एम्प्लॉयमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से खादी को देखें तो क्या स्कीम्स, क्या ऐसा, अ, इनिशिएटिव लिया जा रहा है जिससे खादी को और प्रमोट किया जाए?
इसमें ministry of MSME, government of India, ये आप बहुत इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री है जो लघु उद्योग को प्रमोट करती है।
जी। जी। जी, जी।
तो उनके तीन अंग हैं, आज तक लोगों को ज़्यादा नहीं पता चला।
हम्म, हम्म।
एक Khadi village industry commission, Government of India, इनका हर स्टेट में एक ऑफिस होता है, चंडीगढ़ में भी 22 सेक्टर में इनका ऑफिस है।
हम्म, okay. हम्म, हम्म। जी।
दूसरा, हर स्टेट में उनका खादी बोर्ड होता है, जैसे Punjab Khadi and village industry board या Chandigarh Khadi industry village industry and board.
okay. हम्म, हम्म। जी।
तीसरा डिपार्टमेंट है जिला उद्योग केंद्र। ये सारे खादी को प्रमोट करते हैं।
ओके।
पर अब आपके सामने थोड़ा सा ये देखना पड़ेगा हमें, यूथ तक ये बात पहुंच चुकी है, पर अभी भी वो क्या करते हैं कोशिश कि वो खादी के साथ जुड़ा जो दूसरा वर्ड है ग्रामोद्योग, उसको ज़्यादा प्रमोट करते हैं।
जी। जी। हम्म। हम्म। जी।
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2008 में एक स्कीम लॉन्च की थी, स्कीम का नाम रखा था प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम।
हम्म। जी।
इसके तहत उस वक्त 10 लाख रुपया लोन उसको मिलता था जो अपना कोई सर्विस सेक्टर यूनिट लगाना चाहता है, और 25 लाख तक का यूनिट, 25 लाख तक का लोन उसको मिलता था जो उद्योग लगाना चाहता है।
हम्म। ओके।
करते करते स्कीम बढ़ती गई, चलती गई, बहुत लोगों ने इसका फायदा लिया, क्योंकि स्कीम में 18 साल से ऊपर वाला कोई भी आदमी गांव में या शहर में काम कर सकता है, और लोगों ने बहुत इसका फायदा लिया। इस स्कीम को चलते चलते 10 साल बीते, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसका इवेल्यूशन किया, मूल्यांकन किया, और मूल्यांकन के बाद आया कि ये सबसे बढ़िया स्कीम है।
हम्म। हम्म।
और क्या किया पहले गवर्नमेंट ने, वो 10 लाख वाली जो लिमिट थी उसको 20 लाख का कर दिया, और जो 25 लाख वाली थी उसको 50 लाख कर दिया।
जी। हम्म। हम्म। जी।
अब हैरानी की यह बात है कि उस स्कीम के तहत 15%, 25% और 35% अनुदान है जी।
ओके। हम्म। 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 जी।
आप देखिए अनुदान कितना बड़ा है।
जी।
तो दो कैटेगरीज बना दी, एक बना दी जनरल कैटेगरी जिसमें आदमी आता है, और एक स्पेशल कैटेगरी जिसमें women, schedule caste, schedule tribe, OBC, minority, handicap, ex serviceman सब आते हैं।
जी, बिल्कुल। हम्म, हम्म। जनरल कैटेगरी और बाकी रिजर्व्ड। जी। जी, जी। जी, जी। जी।
तो अगर इनमें से कोई कहीं पे भी उद्योग लगाना चाहे तो इस स्कीम की ब्यूटी क्या है कि 5% अपनी ओर से कंट्रीब्यूट करना है स्पेशल कैटेगरी में, 25% शहर में और चंडीगढ़ में काम करना है, और 35% कहीं गांव में काम करना है।
आ, जी, जी। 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 जी, जी, जी। जी। जी, जी। जी परमजीत जी, आपकी इसी बात से हमने भी, अ, जो खादी से जुड़े कुछ लोग हैं उनका ग्राउंड लेवल पर जानना चाहा कि उनके क्या विचार हैं खादी के बारे में। आइए देखते हैं।
सन 1979 से कार्य कर रही है और आज 40 से ज़्यादा वर्कर यहाँ पर कार्यरत हैं और हमारे पास 60-70 कत्तिन हमारे साथ डायरेक्टली जुड़ी हुई हैं। इसके अलावा ऑल ओवर इंडिया से हम जहाँ भी खादी का कोई प्रोडक्ट बनता है, फैब्रिक बनता है, उस सब की कलेक्शन इस शोरूम में हमारे पास चंडीगढ़ में अवेलेबल है। और मैं ख़ास तौर से धन्यवाद करूंगा सभी चंडीगढ़ वासियों का, जिन्होंने कोरोना दौर में भी और अब भी खादी को हमेशा पसंद किया है। ट्रेंडी खादी की जब हम बात करें कि वक्त के हिसाब से हर वक्त कुछ ना कुछ trend बदलता रहता है। कुर्ते पजामे का trend और नेहरू जैकेट, जिसको आज सबसे ज़्यादा मोदी जैकेट के रूप में भी लोग पहचानते हैं, शुरू से ही रहा है। पर वक्त के साथ साथ खादी में भी बहुत सारे बदलाव आए हैं। रेडीमेड में बहुत सारा कुर्तों में नए नए तरीके के यंग जनरेशन के लिए वास्केट्स, टोपियाँ और शॉलें, गर्ल्स के लिए साड़ीज़ और थ्री पीस सूट। टसर की डिमांड आजकल गर्ल्स में बहुत ज़्यादा है, लेडीज़ में। तो पिछले दो तीन सालों से हम देख रहे हैं टसर की डिमांड बहुत ज़्यादा है और कपड़े में भी फैब्रिक में नए नए डिज़ाइन खादी के ऊपर आते रहते हैं। इसमें तो किसी को भी प्रत्यक्ष को प्रमाण की ज़रूरत नहीं है। तो मोदी जी जब से प्रधानमंत्री देश के बने हैं तो हमेशा ही खादी को प्रमोट करते रहते हैं, हर ओकेज़न पे वो बोलते हैं। तो खादी को लेकर एक फिक्स विचारधारा है जिसको वो आगे लेके चलते हैं, हर जगह प्रमोट करते हैं खादी को। तो उनके आने के बाद खादी में लोग खास तौर से शोरूम में आके बोलते हैं जी मोदी जी ने काफ़ी आह्वान किया है, तो इस बार ओकेज़न पे हम फेस्टिवल पर हम खादी कुछ ना कुछ खरीदना चाहते हैं। तो उसके बाद बहुत सारे कस्टमर बढ़े हैं।
ट्रेंडी खादी की बात करते हैं, आप इतने लंबे अरसे से खादी के साथ जुड़े हैं, तो अब प्रेजेंट डे क्या सूरत हाल है, क्या नए ट्रेंड्स ऐड किए जा रहे हैं खादी में?
ऐसा जैसा कि आपने कहा भी अरसे से जुड़ा हूँ, मेरा बचपन ही खादी में हुआ है।
जी।
कि जो मेरे पिताजी थे वो भी खादी से जुड़े हुए थे, पैदा होते गांधी जी के साथ भी रहे वो।
ओके।
और दूसरे जो खादी बोर्ड जैसे परमजीत जी ने जिसका नाम लिया वो उसके सेक्रेटरी भी रहे।
ओके।
तो मैं इसलिए खादी से शुरू से बचपन से जुड़ा था, इसलिए खादी से लगाव भी है, प्यार भी है।
जी।
और trend ऐसा है, trend अब हमारे खादी में बहुत नई नई चीज़ें कपड़ों में भी आ गई हैं।
ओके।
ऐसी बात नहीं है, काफ़ी साफ। पहले खादी का क्या दिमाग में होता था, मोटा कपड़ा।
हाँ जी।
हर आदमी सोचता था खादी यार पहने के बड़ा मोटा है, लेकिन मैं उसमें भी कहता हूँ, हम जब भी कभी बोलते हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी अपनी स्पीच में कहा था, खादी जो हमारी है ये बेसिकली हम कहते हैं एसी का काम करती है।
मुश्किल है, हाँ जी। जी।
गर्मियों में ये आपको ठंडक देगी, सर्दियों में गर्मी देगी।
जी जी।
तो उससे क्या होता है भी हमारे एक तो कोई भी स्किन की कोई डिजीज़ नहीं होती, सबसे बड़ी बात है।
जी। बिल्कुल।
तो trend इसी तरह चेंज होते जा रहे हैं, लेकिन फिर भी मुझे जैसे अभी मिश्रा जी ने भी कहा खादी हमारी लुप्त होती जा रही है बेसिकली।
जी, जी।
क्यों होती जा रही है? गांधी जी के टाइम में गांधी जी ने घर घर में खादी पहुंचा दी थी, गांव गांव में खादी पहुंचा दी थी, चरखे पहुंचा दिए थे।
बिल्कुल।
प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी पीछे बड़ा अच्छा प्रयास किया, वो Punjab में 500 चरखे देकर गए थे।
जी। अच्छा।
हमने कोशिश की भी लोगों के घरों में जाएं, वहाँ चरखे चलवाएं, लेकिन उतना हम कामयाब नहीं हुए।
कोशिश अभी भी हमारी जारी है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर की इच्छा है कि खादी की तरफ लोग ध्यान दें और आप खादी और आगे बढ़े और अच्छे अच्छे उसमें प्रिंट्स मिल जाते हैं।
हम्म। हम्म। ध्यान दें, जी। जी।
आप लेडीज़ के सूट देखो जाकर, यहाँ हमारे दो शोरूम हैं बाईस और सत्रह में, हर चीज़ बहुत बढ़िया मिलती है, लेकिन फिर भी लोगों में क्रेज़ नहीं आ रहा।
जी। स्पेशल जी, सिल्क साड़ीज बहुत ट्रेंडिंग है। जी जी।
मैं फिर बार बार कहूँगा, जितना क्रेज़ होना चाहिए, जितने इसके फ़ायदे हैं खादी के, उतना क्रेज़ लोगों में नहीं जाग रहा।
जी। जी। उतना क्रेज नहीं है। जी जी जी।
हाँ,
अ, मिश्रा जी, ये इसी बात को आगे अ, बढ़ाते हुए प्रमोशन के लिए आपके क्या विचार हैं कि क्या होना चाहिए प्रमोशन का, इसका लेवल, जिससे कि ये पहुंच सके हर आम और खास तक?
अभी बाजार में जो प्रतिस्पर्धा है कपड़े को लेकर के, वर्तमान परिस्थिति में इतनी डिजाइन आ गए हैं, इस तरह के इतने ब्रांड आ गए हैं कि लोग उसी में उलझ जाते हैं।
जी। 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 जी जी।
लेकिन वर्तमान परिस्थिति में अभी खादी का जो सौंदर्य है, जो रंग रूप है, मार्केट में जो पसंद लोग कर रहे हैं वो कम नहीं है।
जी। जी जी। जी जी।
मैंने काफी
अ, जी सर, पर खादी में भी तो, सॉरी टू इंटरप्ट, पर खादी में भी तो कितनी वैरायटीज हैं, कितने ऑप्शंस हैं, पर फिर भी हम कह रहे हैं कि ब्रांड्स के पास ऑप्शंस हैं, तो क्या कमी है कि खादी के ब्रांड्स पहुंच नहीं पा रहे हैं, वैरायटीज पहुंच नहीं पा रही?
बहुत। हाँ।
इसमें वर्तमान परिस्थिति में इसका अभी बहुत विकास हुआ है, यहाँ तक कि भारत के अलावा विदेश में भी इसकी मांग बढ़ी है।
जी। जी जी।
इस पर कार्य बहुत तेजी से हो रहा है और अब हम कहीं भी खादी भंडार के दुकान में जाते हैं तो अपने को गौरवान्वित महसूस करते हैं कि क्या ये खादी भंडार की दुकान है, लेकिन ऐसा पहले कभी देखने को नहीं मिलता था।
जी। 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 जी।
इस समय उस पर लोग साधन अपना खर्च नहीं करते थे, लेकिन हम बाजार में अपने खादी को लेकर के और भारत के अलावा विदेश में भी इस ब्रांड को लेकर के हम काफी सजग हैं और पूरे विश्व को बताना चाहते हैं कि स्वदेशी जो हमारा अपना सपना है उसको साकार होगा और खादी भंडार कर रहा है।
हम्म। जी। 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 जी।
और जो भी प्रबुद्ध लोग हैं जिनमें अपने राष्ट्र के प्रति सच्चा प्रेम है, वो अधिक से अधिक सोच के साथ खादी ही पहनते हैं और दूसरे को भी खादी पहनने का सुझाव देते हैं।
जी जी। जी। जी जी। जी। इसी बात से बात है कि प्रमोशन हो रही है, जैसे अब देखने को मिलता है कि खादी के भी फैशन शोज होते हैं, खादी प्रोडक्ट्स के होते हैं। कौन-कौन सी कैटेगरीज हैं? अभी लोग ज़्यादातर खादी को बस एक कपड़े से जानते हैं या अ, किसी बड़े शहर में एक शोरूम है जहां बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, बट क्या इन जर्नल क्या कैटेगरीज हैं जिनमें खादी काम कर रही है?
मैं थोड़ा सा आपके साथ एक दो चीज़ें बताना चाहता हूँ।
जी।
कई बार लैक ऑफ अवेयरनेस जो है ना, जो जैसे अभी शारदा जी ने बोला, पब्लिसिटी प्रॉपर हो नहीं पाती।
जी। जी।
जो खादी काम कर रहा है इतना बढ़िया काम कर रहा है, पर उसकी हम लोगों तक पहुंच, पहुंच नहीं बता पाते। मैं आपको एक दो चीज़ बताता हूँ।
जी। जी जी।
एक, Punjab गवर्नमेंट में Punjab खादी कमीशन और Punjab खादी बोर्ड ने एक फैसला लिया कि जो लोगों के पास खादी का सामान बिकता नहीं है उसके ऊपर क्या किया जाए।
जी।
जी।
तो उन्होंने फैसला किया, बातचीत की कि इसके ऊपर डिज़ाइनिंग की जाए, और डिज़ाइनिंग के लिए North India, Northern India Institute of Fashion Technology NIFT, जो गवर्नमेंट ऑफ Punjab का है, इनको इन्वॉल्व किया, उस पर डिज़ाइन किया, वो सारा का सारा माल जो था पड़ा हुआ वो बिक गया, है ना जी।
जी। ओके। हम्म, हम्म। जी, बिल्कुल। हाँ जी, हाँ जी। ओके, बिक गया।
उसके बाद अभी मैंने आपको जो स्कीम बोली थी PMEGP, उस स्कीम का मैंने आपको बताया, मूल्यांकन किया और मूल्यांकन करने के बाद देखा कि इस स्कीम का दो पार्ट भी निकाल दिया, पहले 20 लाख 50 लाख, और अब अगर 3 साल तक बहुत बढ़िया चलता है 1 करोड़ तक का लोन मिलता है।
ओके। जी। जी। हाँ। ओके। हम्म, हम्म। ओके।
पर लोन एक अलग बात है, लोन के अलावा जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो बताना चाहता हूँ आपको कि इसको प्रमोट करने के लिए हर जगह एग्जीबिशन, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, स्टेट लेवल पे, जोनल लेवल पे, नेशनल लेवल पे एग्जीबिशंस लगती हैं।
हम्म, हम्म। जी। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
और खादी कमीशन ये कोशिश करता है कि जो खादी के प्रोडक्ट प्रमोट कर रहे हैं उनको मौका दिया जाए, वो बेचते हैं।
जी। हम्म, हम्म।
आप हैरान हो जाओगे कि आज बड़ी से बड़ी दुकान देख लो तो उसको पूछो कि आपकी एक दिन की सेल कितनी हुई है, पर 2 अक्टूबर के बाद ऐसे बड़े दिन पाए जाते हैं जिस दिन आप कनॉट प्लेस में खादी के शोरूम पे जाओ तो उनकी जो टर्नओवर है एक दिन की वो 1.5 करोड़ से लेकर 2 करोड़ तक एक दिन की बात कर रहा हूं आपसे, तो बिकता है।
ओके। हम्म। हम्म। जी। जी। ओके। जी।
उसके बाद जो मैं और बताना चाहता हूं आपको एक और, कि बॉम्बे में एग्जीबिशन लगती है, दिल्ली में जो इंटरनेशनल ट्रेड फेयर लगता है उसमें अलग ही जो है पवेलियंस होते हैं खादी के।
जी। जी। हम्म। ओके।
और इसके साथ एक और बड़ी बात, 18 इंटरनेशनल एग्जीबिशन लगती हैं, इंटरनेशनल एग्जीबिशन, जहां पे खादी वाले अगर लोग जाते हैं तो उनसे लेडीज से उनका आना जाना, खाना पीना, रहना, टिकट सब कुछ फ्री।
जी, जी। जी। 18 इंटरनेशनल एग्जीबिशंस। जी। हम्म, हम्म। जी। जी। ओके।
और जो अगर आदमी को जाता है तो 75% तक उसको रिबेट मिलता है, 75% उसको आने जाने में छूट मिलती है सारी।
जी। ओके।
तो अब बताइए आप, हमें तो मौका मिलता है कहीं भी, और जहां भी कहीं गए हैं, क्योंकि इनका एक प्रोग्राम चलता है क्लस्टर डेवलपमेंट, जो लोग गांव में काम करते हैं 200, 250, 300 आर्टिजन्स हैं, उनको
जी। जी। जी, जी। हम्म। जी। जी, जी। Paramjit जी, अ, अ, क्लस्टर डेवलपमेंट में हम डिटेल में बात करेंगे। हमारे पास कुछ, अ, कस्टमर्स के रिव्यूज़ हैं खादी के बारे में जो खरीदते हैं खादी को, तो एक बार, अ, दर्शकों को दिखाना चाहेंगे कि जो, अ, ग्राहक हैं उनका क्या विचार है।
ਮਲਟੀਪਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇਖਣਾ ਹੈ, ਕੁੜਤਾ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਖਾਦੀ ਦੇ, ਸਿਲਕ ਦੇ ਸ਼ਾਲ ਦੇਖਣਾ ਹੈ, ਸਟਾਲ ਦੇਖਣਾ ਹੈ, ਐਂਡ then ਕੁਝ ਹੋਰ ਆਈਟਮਸ ਵੀ ਹੈ। ਪ੍ਰਾਇਮਰੀਲੀ ਮੈਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਆਇਆ ਇੱਥੇ ਬਿਕੋਜ਼ ਮੇਰੀ ਵਾਈਫ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਫੈਨ ਹੈ ਖਾਦੀ ਦੀ। She lives in the UK, ਪਿਛਲੇ 5 ਸਾਲ ਤੋਂ ਯੂਕੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਉਹ, ਐਂਡ ਉਹ ਕਾਫੀ ਵੱਡੀ ਫੈਨ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਚੱਕਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਵੀ ਇਹ ਪਾਉਣਾ ਸਟਾਰਟ ਕਰਿਆ ਪਿਛਲੇ 5 ਸਾਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਲਮੋਸਟ ਖਾਦੀ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਉਣੇ ਸਟਾਰਟ ਕਰੇ। ਔਰ ਮੈਂ ਖਾਦੀ ਦੇ ਕੁੜਤੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦੇ ਮੈਨੂੰ, ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਜੀਨ ਦੇ ਨਾਲ ਪਾਉਂਦੇ ਆ ਜਾਂ ਟਰਾਊਜ਼ਰਸ ਦੇ ਨਾਲ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਪਜਾਮੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪਾਉਂਦੇ ਆ। They are amazing. I mean, it gives you that kind of recognition, you know. I mean, ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਵੀ ਪਾ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਓ ਕਿਤੇ ਵੀ, ਪੀਪਲ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਕਿ ਹਾਂ ਇਹ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਖਾਦੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਐਂਡ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਹਾਂ ਖਾਦੀ ਭੰਡਾਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਤੇ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਅੱਜ ਮੈਂ ਹੋਰ ਡਿਸਕਵਰੀ ਕਰੀਆਂ ਦੋ ਤਿੰਨ, ਲਾਈਕ ਇਹ ਸਿਲਕ ਵਾਲੀ ਜੋ ਆਈਟਮ ਹੈ, I mean look at this, I mean ਬਹੁਤ ਹੀ ਅਮੇਜ਼ਿੰਗ ਹੈ ਦੁਪੱਟਾ ਹੈ ਜੋ ਸਿਲਕ the, I mean this is amazing.
बदलाव तो हम देख सकते हैं कि है, अवेयरनेस भी है, यंगस्टर्स में भी है, बट अ, आजकल अ, खादी जो है वो ऑनलाइन भी अवेलेबल है शारदा जी, तो उससे क्या इम्पैक्ट आया है, उससे क्या फ़ायदा हमें मिला है?
जैसे ऑनलाइन की बात की, बड़ी अच्छा आपने क्वेश्चन कर दिया।
जी।
हमारे एक ये जो साइड है दूसरी त्रिपुरा वगैरह नॉर्थ ईस्ट पे, वहाँ पर एक किसी ने खादी में जीन्स का काम शुरू किया ऑनलाइन।
जी, जी, जी। जीन्स का, जी।
तो वो उसके इतनी जीन्स जाती हैं, उसे फुर्सत ही नहीं है ऑर्डर की भी कंप्लीट कर ले।
ओके।
इसी तरह एक और है हमारे शख्स, वो Haryana से ही हैं, वो शर्ट्स बनाते हैं।
जी। जी।
वो शर्ट्स जैसे परमजीत जी ने अभी बताया एग्जीबिशन, मैंने खुद एग्जीबिशन यहाँ थर्टी फोर में लगवाई है कुछ साल पहले, अब नहीं लगी।
ओके।
जो फैशन शो की भी बात किया वो भी मैंने करवाई है यहाँ फैशन शो भी शायद परमजीत जी इससे पहले हुए होंगे, तो काफ़ी अच्छे शो हुए थे हमारे, सेवनटीन में भी हुआ, चौंतीस में भी हुआ था, बल्कि एक बार पाकिस्तान की टीम आई हुई थी, उनको हमने फैशन शो दिखाया था यहाँ।
जी। हम्म, हम्म। जी।
तो उससे क्या है अभी ऑनलाइन अब काम काफ़ी होने लग गया, होना भी चाहिए, पर इवन बाहर से बड़े ऑर्डर आते हैं।
हम्म। जी, बिल्कुल।
जैसे अभी मिश्रा जी बता रहे थे ना कि बाहर लोगों की चॉइस होती जा रही है।
जी। जी। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म।
बल्कि मैं यही कहूँगा, जैसे कनॉट प्लेस हमारा रीगल बिल्डिंग के साथ कनॉट प्लेस में है शोरूम, जो हमारे इंडियंस है वो आपको कम नज़र आएंगे, फॉरनर ऐसे खादी खरीदते हैं, भर भर के लेके जाते हैं।
जी। फॉरेनर ज़्यादा प्रेफर करना। जी, जी, जी।
लेकिन फिर मैं अपील करूंगा आपके माध्यम से भी प्राइम मिनिस्टर साहब से रिक्वेस्ट है मेरी कि इसको प्रमोट करने के लिए कम से कम हमारे एडवर्टाइजमेंट ज़रूर चाहिए, ताकि लोगों में एक और क्रेज़ बने और फिर से खादी को हम उन्हीं ऊंचाइयों पर ले जाएं जिसको गांधी जी का एक सपना था, उस सपने को पूरा कर सकें।
जी। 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 बिल्कुल। ले जा सकते जिसको ड्रीम हमने सपने में जी, जी। आखिरी के कुछ पल हैं हमारे पास, एक एक मैसेज आप तीनों की तरफ से व्यूअर्स के लिए चाहते हैं, तो शारदा जी आपसे शुरू करते हैं, खादी के लिए आप क्या मैसेज देना चाहते
मेरा मैसेज तो यही है कि घर घर खादी हो और हर घर खादी हो, हर बच्चा खादी पहने, हर देशवासी खादी पहने, तो तभी हम गांधी जी को सच्ची श्रद्धांजलि दे सकेंगे और अपने प्राइम मिनिस्टर साहब का सपना पूरा कर सकेंगे।
हैं? जी। जी। जी, जी। जी, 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 आज पूरा कर सकेंगे। जी मिश्रा जी, आपका मैसेज व्यूअर्स के लिए खादी के लिए।
हमेशा राष्ट्रभक्ति जिसके शरीर में भरा हुआ है वो चाहता है कि शिखर से लेकर के और अंत तक हम जहां भी पहुंच सकें उसमें कोशिश करनी चाहिए।
जी। जी। जी।
इस कोशिश में हमारी खादी भी है, जिसमें हम हमें हमेशा एक आम तबका तक पहुंचते हैं जहां सबकी निगाह नहीं होती है।
बिल्कुल। जी।
तो मेरा ये कहना है कि खादी अपनाकर और जो खादी पहनने में आनंद है वह किसी कपड़े में नहीं है, जो शुद्धता इस पर है वो किसी कपड़े में नहीं है।
जी। हम्म। जी। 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 जी।
जो क्वालिटी इस कपड़े को लेकर के अभी भी मार्केट में है, वह कोई भी ब्रांड, कोई भी कपड़ा इसकी प्रतिस्पर्धा नहीं कर सकता है।
जी। जी।
तो राष्ट्रहित में, देशभक्ति में आप खादी अपनाएं, खादी पहने और दूसरे को भी इस कपड़े को पहनने के लिए सुझाव दें।
जी। जी। जी, जी। परमजीत जी, आपसे मैसेज चाहेंगे क्योंकि ये तो खादी पहनने की बात हो गई, तो और भी खादी का बहुत कुछ अवेलेबल है मार्केट में, तो आपका मैसेज हमारे व्यूअर्स के लिए।
व्यूअर्स के लिए तो एक ही मैसेज है जी कि हम तो जिन ब्रांड्स की बात कर रहे हैं आज <clears throat> वो 10 साल पहले, 15 साल पहले, 20 साल पहले आए, पर जैसे शारदा जी ने बताया 1909 में एक ब्रांड चलाओ जो आज भी चलता है तो उसकी तो कीमत ही बहुत ज़्यादा है।
जी। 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 बहुत ज़्यादा है।
तो यंगस्टर्स को अगर आज 100 कुछ साल पुराना खादी का ब्रांड उनको मिलता है तो उसको क्यों नहीं लेते, नंबर एक।
जी। जी। जी।
नंबर दो, जितने यंगस्टर बैठे हैं जो 18 साल से ऊपर के हैं, आज भी नौकरियां ढूंढते हैं, तो मेरी उनसे विनती है नौकरी ढूंढना छोड़ दें, नौकरी क्रिएट करना शुरू करें।
जी। जी। हम्म। जी। जी। जी।
Prime minister employment generation programme जो गवर्नमेंट ने चला रखा है ये हमारे सबके लिए है, इसका बेनिफिट लें और इसके लिए एक ही काम करें, वो साइट पे जाएं P M, P M E G P dot com, उसके बेस, बेस पे जाएं, दो प्ले, दो पेज का सिंपल एप्लीकेशन फॉर्म भरें और कल को अपना अपना उद्योग स्थापित करें ताकि आने वाले टाइम पे हमारे यंगस्टर्स को जॉब के लिए कहीं और ना जाना पड़े, उनके लिए जॉब हम यहीं क्रिएट करें।
जी। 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 जी, बिल्कुल, बहुत
और खादी के बारे में प्योरिटी कपड़े में नहीं, आज सरसों के तेल से लेके हनी से लेके, हनी एक बहुत बड़ा नाम है, है ना, हनी का मीन्स शहद का, शहद में आज भी खादी ही चलता है।
जी। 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 जी, जी, जी। जी। बिल्कुल। जी।
आज कितने किस्म के आपको अचार, मुरब्बे, साबुन, पता नहीं क्या कुछ है जिसमें खादी को कोई बीट नहीं कर सकता, बट हम उनको प्रमोट करने के लिए थोड़ा सा दम लगाएं तो यंगस्टर अगर इनको सोचेंगे, आगे आएंगे, तो definitely khadi will be growing like anything.
बीट नहीं कर जी। जी। Anything. बिल्कुल सही कहा। और अ, खादी पहनिए, खादी इस्तेमाल कीजिए, खादी प्रमोट कीजिए। और अम, आज हमारे पास वक्त की इतनी ही इजाज़त है, पर आपसे फिर से कहना चाहेंगे कि हमारे अ, दूरदर्शन चंडीगढ़ और दूरदर्शन पंजाबी, दूरदर्शन Haryana के आप जित-, अ, प-, जितने भी एपिसोड्स को देखना चाहें हमारे यूट्यूब चैनल पे देख सकते हैं। आप प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कीजिए और हमें रिपीट मोड पे भी आप देख सकते हैं। आज खादी के बारे में इतना ही, खादी के ऊपर बात बहुत की जा सकती है। फिर आपसे मुलाकात होगी Chandigarh Speaks में अगले टॉपिक के साथ, अगले एक्सपर्ट टीम के साथ। आज के लिए मुझे Ekta Sodhi को और हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। फिर से होगी मुलाकात। और आ-, एक बार जाते जाते हमारे, अ, गेस्ट्स और एक्सपर्ट्स का बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ आने के लिए।